पैसो पर आज भी प्यार भारी है, शाहिरी और नौकरी में तकरार जारी है और लिगाएगी, ये पैसो वाले हमको अपनी दौलत से क्या तोलेंगे? ये पैसो वाले हमको अपनी दौलत से क्या तोलेंगे? हम तो किसी की वहा के बदले नजमे बेचा करते हैं एक है की, काम की तलाश में हूँ, नकारा नहीं हूँ मैं इस हार की तो आदत है मुझे, अभी हारा नहीं हूँ मैं एक कुछ लिखा था कि मैं बिखरा हूँ मगर चालाख हूँ जो मुस्कुराता हूँ बस एक आईना ही तो है जिससे नजरे चुराता हूँ जवाब था मेरा के इश्क तुमसे हद से ज्यादा है सवाल था के महीने के कितने पैसे कमाता हूँ के है नहीं अब शक्स कोई जो मुझसे भी रूठे है नहीं अब शक्स कोई जो मुझसे भी रूठे वक्त मिलता है जब भी खुद का ही मैं दिल दुखाता हूँ था नाराज खुद से मैं खता क्योंकि तुम्हारी थी हर दफ़ा मैं ही जाने क्यों अपना सर जुकाता हूँ और शायर हूँ नया नया कोई मजभ नहीं मेरा कभी हिंदी बन जाता हूँ कभी उर्दू बन जाता हूँ लखाएगी कि सिर्फ नजदीक आने को साथ नहीं कहते है सिर्फ नजदीक आने को साथ नहीं कहते है यूँ नजरे मिलाने को मुलाकात नहीं कहते है सिर्फ नजदीक आने को साथ नहीं कहते यू नजरे मिलाने को मुलाकात नहीं कहते और ये जो फकत सवालों के जवाब देती हो न तुम पूछताज कहते हैं समिरिजान बात नहीं कहते है और हाँ लिखाएगी दाग दिखाता है कपड़ों पर अक्सर मगर धोने नहीं देता दाग दिखाता है कपड़ों पर अक्सर मगर धोने नहीं देता एक चहरा है जो मुझे कभी रोने नहीं देता मेरे ख्वाब के खातिर माने गहने बेचे थे मेरे ख्वाब के खातिर माने गहने बेचे थे एक वही खौब है जो आज भी मुझे सोने नहीं देता दो लाइने लिखी थी कि तोटे बिखरे खौबो का शम्षान नज़र आता हूं देखो तो मुझे अब मैं कितना आम नज़र आता हूं और दो लाइने और थी कि खुद से जादा किसी को किसी की परवाह ना हो, आदमी महद आदमी रहे अच्छा है, दरगा ना हो. एक छोटी जी गज़र कि इतना लड़ा जमाने से अब डर गया होगा इतना लड़ा जमाने से अब डर गया होगा हर मोड पर कबरिस्तान था वो जिन्दा की दर गया होगा इतना लड़ा जमाने से अब डर गया होगा हर मोड पर कबरिस्तान था वो जिन्दा किदर गया होगा और चंद सिक्कों के खातिर बहुत इंतजार करवाया जिसने चंद सिक्कों के खातिर बहुत इंतजार करवाया जिसने मा के मरने के बाद वो बेटा घर गया होगा चंद सिक्कों के खातिर बहुत इंतजार करवाया जिसने मा के मरने के बाद वो बेटा घर गया होगा और संभाले रखा पलकों पर जो ख्वाब सालों तक किसी के आंसुओं के खातिर बिखर गया होगा आगे है कि नाखुनों के निशा बहता लहू और उधड़ा शरीर देखकर बाप था बिचारा मर गया होगा नाखुनों के निशा बहता लहू और उधड़ा शरीर देखकर बाप था बिचारा मर गया होगा और हकीमों के पास भी इलाज नहीं था उसका हकीमों के पास भी इलाज नहीं था उसका वो अपने जखमों को लेकर कभी इधर गया होगा कभी उधर गया होगा और हस्ते हस्ते उसकी आवास कापने लगी हस्ते हस्ते उसकी आवास कापने लगी गम छुपा रहा था, गला भर गया हो गया बहुत शुक्रिया आगे एक और चीज लिखी थी कि जब मिले अल्ला तो मैं राम कहता हूँ तुम जिसे गीता कहते हो, मैं कुरान कहता हूँ जब मिले अल्ला तुम्हे राम कहता हूँ तुम जिसे गीता कहते हो, मैं कुरान कहता हूँ और बहुत बेदबी से उजाडी है ये दुनिया तुमने बहुत बेदबी से उजाडी है ये दुनिया तुमने और एकदम सच जैसा भरोसा दिला कर बोलना नकाब कोई चेहरे पर लगा कर बोलना और एकदम सच जैसा भरोसा दिला कर बोलना और पूरी दुनिया ये मुझे जूटी लगने लगे पूरी दुनिया ये मुझे जूटी लगने लगे जब जूट बोलो नजरे मिला कर बोलना बहुत शुक्रिया एक लिखा था कि बार बार तरक्या गिनाते होंगे कि बार बार तरक्या गिनाते होंगे सबके बेटे कमाते भी होंगे बार बार तरक्या गिनाते होंगे सबके बेटे कमाते भी होंगे एक आपका यकी और कुछ वक्त चाहिए बस पेरेंट्स को बोल रहा हूं कि एक आपका यकी और कुछ वक्त चाहिए बस मेरे खुआब आंखों से बाहराते ही होंगे एक बिगड़ा हुआ शेर कि हुसन को किसी के मैंने इश्क हराते देखा है हुसन को किसी के मैंने इश्क हराते देखा है एक काजल वाली का प्यार किसी मेकप वाली को ले जाते देखा है अचे कुछ लाइने लिखी थी कि imagine करना एक कमरा है बच्चा एक तस्वीर से बाते कर रहा है ठीके और वो तस्वीर से पूचता है कि एक तस्वीर थोड़ी डाट पटकार लगा देगी क्या और मुद्दतों से पेट भर कर कुछ खाया नहीं मैंने खुद भूकी रहकर वो आखरी निवाला खिला देगी क्या और कुछ सस्ते से कंगन लाया था मा के लिए तु पहन कर इन्हें अनमोल बना देगी क्या एक तस्वीर थोड़ी डाट पटकार लगा देगी क्या अब और नहीं रहा जाता इस अकेले कमरे में मिरी उंगली पकड़ कर बाजार घुमा देगी क्या और मुझे खुद में मिलाकर रे तस्वीर यह बच्चा बोलता है कि मुझे खुद में मिलाकर रे तस्वीर मुझे मां से मिलवा देगी क्या अच्छा एक आखरी नजम और मैं अपनी जगा लूँगा कि एक रोज महबबत मेरी उस मुकाम पर होगी मैं सवारूंगा तुम्हें किसी और के लिए एक रोज महबबत मेरी उस मुकाम पर होगी मैं सवारूंगा तुम्हें किसी और के लिए तुम्हारी महंदी पर अपने हाथों से में नाम किसी और का लिकूंगा वही लहंगा पहनोगी तुम जो पसंद करते वक्त चेहर की सारी दुकाने कम पड़ गई थी मगर कुछ घंटों बाद कोई उतार देगा उसे मैं बांधूंगा तुमारी जुल्फों को ये जानते हुए भी कि रात भर बिस्तर में कोई खेलेगा इन से, तुमारी आखों में काजल लगा कर मैं वादा लूँगा रकीब से कोई इस काजल को कभी मिटने नहीं देगा तुमारी आखे सुनी अच्छी नहीं लगेगा एक रोज महबत मेरी उस मकाम पर होगी बहुत शुक्रिया